सॉरी, मैंने ऑलरेडी कर दिया मेरे एंड से, स्टार्ट स्ट्रीमिंग मैंने कर दिया है, उन्होंने गो लाइव नहीं किया है, उधर से गो लाइव करो बोलना। यस डन डन, अभी आए हैं। चलिए good morning everyone, good morning. कुछ टेक्निकल ग्लिच था, हो ही नहीं रहा था, ये लेक्चर स्टार्ट नहीं हो पा रहा था। सो, अब ये लेक्चर में कोई दिक्कत नहीं आएगा, I am sure. Hi Arnav, very good morning. Good morning Mrunal. चलिए guys, let us start with this wonderful wonderful session. We have been waiting so long. यहाँ पर 20 मिनट से ट्राई कर रहे थे हम लोग लेक्चर को जुड़ने का, स्टार्ट करने का, तो finally we are able to start. So warm welcome to everyone, a very very good morning. You had so many questions for your home exercise. क्या आपने आपके होमवर्क किए? और अगर किए रहेंगे तो चलिए जुड़ जाइए साथ में, एक नंबर मजा आएगा आज के होमवर्क डिस्कशन में। तो इतने सारे होमवर्क थे सर, कर नहीं पाए, कर पाए, क्या है जरा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, फटाफट फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या आपने होमवर्क किए हैं। 11, 12, 13, 14, 16, 17, ओ माय गॉड, 5 होमवर्क थे आपके। ओ माय गॉड, इसी को तो होम एक्सरसाइज बोलते हैं, इसी को तो सेल्फ स्टडी बोलते हैं। और यही होता है एक चांस बेटर होने का। हर दिन आपकी प्रैक्टिस मैटर करेगी, आपका एग्जामिनेशन है, आपका परफेक्शन मैटर करेगा, उसके लिए आपको ही फेस करना पड़ेगा इन क्वेश्चंस को, नो डाउट अबाउट इट। ठीक है सर, ये डेमो लेक्चर्स है या पूरा कोर्स फ्री है? पूरा कोर्स फ्री नहीं है बेटा, मगर ये डेमो लेक्चर्स है, डेमो लेक्चर्स है ये, और पूरा कोर्स फ्री नहीं हो सकता बेटा। Everything which has value has its own monetary value also. ठीक है, तो चलिए <clears throat> यहाँ पर नो डाउट हम लोग एंड में आपके लिए मैराथन लेक्चर्स लाते हैं, वो फ्री में होते हैं, आपके रैपिड रिविजन लेक्चर्स होते हैं वो फ्री में होते हैं, बट ये जो है ये कंप्लीटली हम लोग हमारा रेगुलर बैच का नोट सॉल्व करते हैं इसमें, और ये एक सेपरेट ऑल टुगेदर एक डिफरेंट मॉडल ऑफ बैच है जिसके अंदर ऐसा समझ लो कि आप पूरा रेगुलर बैच कवर कर रहे हो मगर कम से कम टाइम में आपका ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करके। तो ये एक रियल टर्म्स में मैं बताऊं तो रेगुलर बैच का सब्सटीट्यूट बन सकता है ये, अगर किसी के पास टाइम कम रहेगा तो। यस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 का डिस्कशन करेंगे, फिर 12 पे जाएंगे, फिर 13 पे जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13 ये करने के पहले इससे और आसान कोई वैरायटी ऑफ क्वेश्चन है क्या? यस सर, है ना। यहाँ पर सिक्सटीन्थ क्वेश्चन, सेवनटीन्थ क्वेश्चन और भी आसान थे, तो नो डाउट अबाउट इट कि ये क्वेश्चन हम पहले डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 16 पे आ जाइए सब लोग दोस्तों, सिक्सटीन्थ क्वेश्चन, सेवनटीन्थ क्वेश्चन पहले डिस्कस करके फिर आगे बढ़ेंगे।
Calculate the degree of operating leverage, financial leverage, combined leverage from the following data. आपके पास सिक्सटींथ क्वेश्चन में सेल्स दे रखा है, <clears throat> वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है, फिक्स कॉस्ट है, इंटरेस्ट चार्जेस भी दे रखे हैं। तो सब इंफॉर्मेशन आपके पास रेडी था, आपको बस सॉल्व करना था इसे। क्वेश्चन नंबर 16 जो कि पेज नंबर आपके बुक का पेज नंबर 21 है। क्वेश्चन नंबर 16 जो है वो आपके बुक का पेज नंबर 21 है, वहां पर दे रखा है, <clears throat> उसे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले इनकम स्टेटमेंट ड्रॉ कर लेते हैं दोस्तों, जिसके अंदर पर्टिकुलर्स रुपीस ये दो कॉलम रहेंगे। And start point will be, start point will be what? Sales से शुरुआत करते, 2 लाख रुपीस का सेल्स है। <clears throat> ओके मृणाल, कल ऐप का लेक्चर हम लोग ट्रायल ले लेंगे एंड डोंट वरी, और दो तीन लेक्चर्स यहाँ पर यूट्यूब पर रहेंगे, और भी लेक्चर शेड्यूल करने बोल दूंगा मैं आपको, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है जब मैं आपके साथ हूँ, ठीक है। तो चलिए, सेल्स है आपके पास 2 लाख रुपीस, माइनस करेंगे हम वेरिएबल कॉस्ट। एग्जाम में वीसी लिखना अलाउड नहीं है, वेरिएबल कॉस्ट पूरा लिखना चाहिए। मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं लिख सकता हूँ, आप नहीं लिख सकते हो, ठीक है। तो वेरिएबल कॉस्ट जो है वो 0.7 इंटू नंबर ऑफ यूनिट्स कितने रहेंगे, 1 lakh, so that will be 70,000। Therefore your contribution, exam में कंट्रीब्यूशन पूरा लिखना चाहिए, ठीक है। Therefore contribution will be 1,30,000। फिर माइनस करेंगे फिक्स कॉस्ट, वापस से फिक्स कॉस्ट पूरा फुल फॉर्म में लिखेंगे आप, ये आ गया 1 lakh and therefore E B I T, earning before interest and tax will be 30,000 rupees, जिसमें से आप माइनस करोगे आपका इंटरेस्ट जो अमाउंट क्वेश्चन में दे रखा है, इंटरेस्ट इज 3668, 3668 का इंटरेस्ट माइनस कर दो, Your EBT will come. कितना आएगा आपका EBT? 30,000 minus 3668 guys, 26,332। ये आपका ईबीटी आ गया। यहां तक का आंसर सबका सॉल्व हो गया रहेगा, आई एम श्योर। अब इसके बाद डीओएल निकालना रहेगा तो आपको क्या करना होगा, यहां पर अगर मैं ए, ये बी, ये सी, डी, ई, एफ ऐसे सीरियल नंबर रेडी करूं, जी, एच, आई, जे, तो ऐसे केस में आप बोलोगे DOL is equal to contribution मतलब C divided by EBIT मतलब E, contribution divided by EBIT, so it will be 30,000 divided by two six six, two six three three two. Your answer comes to 1.14 na? Yes, your answer comes to 1.14 times. Second is DFL. DFL, your answer is EBIT divided by EBT. It will be E divided by H, G, sorry, G. E divided by G. So it will be 30,000 divided by 26,332. Oh no, पहले वाला गलत किया, इसका मतलब 1.14 नीचे आना चाहिए। और ये जो है ये कंट्रीब्यूशन 1,30,000 divided by EBIT 30,000, your answer will be 4.33. Your answer will be 4.33. And, uh, DCL के लिए आप क्या कर सकते हो, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय EBT कर सकते हो, या तो दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, DOL and DFL को। So contribution is 1,30,000 divided by your EBT is 26,332. Your answer is 4.94. 4.94. कुछ तो गड़बड़ है बॉस। हाँ बराबर है, now it is correct. So 4.94 times is your answer. Yes, तो ये आपका बन गया ऑपरेटिंग वाला पार्ट, फाइनेंशियल वाला पार्ट और कंबाइंड वाला पार्ट, क्योंकि आपने तीनों लेवरेजेस निकाल लिए। यस, तीनों लेवरेजेस भी निकाल लिए, आपका तीनों लेवरेज करेक्ट आया रहेगा। होमवर्क क्वेश्चन था ये गाइस, आई एम श्योर कि आपने होमवर्क अच्छे से सॉल्व किया रहेगा। यस, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका क्वेश्चन नंबर 16 था, अब आपका क्वेश्चन नंबर 17 आ रहा है आपके सामने।
क्वेश्चन नंबर 17 भी पेज नंबर 21 पर ही है। क्वेश्चन 17 अगर एक बार देखेंगे आप अच्छे से, <clears throat> इन्होंने बोला है calculate the operating leverage, financial leverage under situation A B C, financial plan 1 2 3। बाप रे, ए बी सी 1 2 3 मतलब क्या हो गया मालूम है? 3 के अंदर 3 है, इसका मतलब टोटल 9 आंसर आएँगे आपके। यस, 9 आंसर आएँगे, आई एम नॉट किडिंग। तो ये 9 आंसर्स आपको सॉल्व करने हैं। और आगे बोला है also find out the combined operating, combined and financial leverage which combination of operating and financial leverage which gives highest value and least value. How these calculations are useful to finance manager. I told you by underlying this thing कि भाई ये जो अंडरलाइन किया है ये हम क्लास में डिस्कस कर लेंगे, नो वरीज। आपको करना क्या है, आपको बस ये सॉल्व करके आना था अच्छे से। इंस्टॉल्ड कैपेसिटी आपका दिया था 1200, actual production and sale is 800, हमारे लिए 800 यूनिट्स मैटर करेंगे obviously. Selling price per unit is 15, variable cost per unit is 10, fixed cost situation A, B and C में 1000, 2000, 3000 and financial plan 1 2 3 के अंडर आपका डेट अमाउंट जो है 5000 है, 5000 का 12% 600 आता है, 2500 का 12% 300 आता है एंड 7500 का 12% जो है वो 900 आता है। तो ये आपके इंटरेस्ट के अमाउंट्स बन गए हैं, ये आपके इंटरेस्ट के अमाउंट्स बन गए, ठीक है। तो चलिए अब आप जरा देखिए, इसको सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले सिचुएशन लेना चाहिए। A B C, plan 1, plan 2, plan 3। यहां पर भी प्लान 1, प्लान 2, प्लान 3। सी के अंडर में भी 1 2 3। इस तरीके से आपके आंसर्स आएँगे दोस्तों। जो ए है उसके अंदर 1000 का फिक्स कॉस्ट है, जो बी है उसके अंदर 2000 का फिक्स कॉस्ट है और जो सी है उसके अंदर 3000 का फिक्स कॉस्ट है। तो आपके फिक्स कॉस्ट जो है वो तीनों जगह अलग है और 5000 पे 12% करेंगे तो 600 का इंटरेस्ट आएगा, इधर इधर आएगा 300 का इंटरेस्ट और इधर आएगा 900 का इंटरेस्ट। फिर से यहां पर भी 600, 300, 900 आएगा। यहाँ पर भी 600, यहाँ पर आएगा 300 और यहाँ आएगा 900 का इंटरेस्ट। तो आपके इंटरेस्ट के अमाउंट्स डेफर हो रहे हैं, आपके फिक्स कॉस्ट के अमाउंट डेफर हो रहे हैं। I told you if you remember, fix cost के अंदर इंटरेस्ट आएगा बिकॉज हमारे इनकम स्टेटमेंट में पहले फिक्स कॉस्ट आता है और उसके बाद इंटरेस्ट आता है। यस यस यस। अब ऐसे सिचुएशन में हमारे 9 आंसर्स इस तरीके से आने वाले, सीरियल नंबर, पर्टिकुलर्स, 9 कॉलम्स, इतना ही आंसर है दोस्तों। चलिए सॉल्व करते हैं। Income statement, particulars, situation A, plan 1, plan 2, plan 3। एक बार जरा देखते हैं हमारा स्पेस एडजस्टमेंट बराबर है क्या। हमारे लिए तो बहुत स्पेस कंस्ट्रेंट हो रहा है यहाँ पर, शिफ्ट कर देते हैं इसको, और भी ज़्यादा कंजेस्टेड करना पड़ेगा आपको। Yes my dear friends, Raghav Agarwal बोल रहे सर बुक्स के डिलीवरी का स्टेटस कैसे पता लगेगा सर?
आपने जहाँ से ऑर्डर किए वहीं पर कांटेक्ट करना पड़ेगा आपको, वहाँ से वो लोग बता पाएँगे आपको कि बुक का डिलीवरी का स्टेटस क्या है। सर एस एम की बुक्स आ गई, fm की नहीं आई है। कोई बात नहीं राघव, जहाँ से खरीदा है वहाँ पर आप कांटेक्ट कीजिए, आपको समझ जाएगा। ए बी सी का अलग अलग बनाओ मृणाल, बहुत ज़्यादा स्पेस अगर हम लोग बार बार बनाएँगे तो हमको उतना ही मेहनत बार बार करना पड़ेगा, इसलिए मैं ट्राई कर रहा हूँ कि हमारी मेहनत कम हो। एग्जाम में भी हमारे पास इतना वक्त नहीं होता है बेटा कि हम अलग अलग बनाएँ। <clears throat> चलिए सबसे पहले A part will be sales. Sales जो है वो आपको लेने होंगे 800 इंटू 15, 12,000। हर जगह। B part will be variable cost, 10 rupees से 800 इंटू 10, 8000 हर जगह। एंड फिर मिलेगा आपको आपका contribution. Of course A minus B लिखोगे आप 4000, सो एवरीवेयर 4000।
यहां तक का पार्ट चेंज नहीं होता है। तो सर इतने कॉलम क्यों बनाए सर? क्योंकि नीचे का पार्ट चेंज होता है बेटा, इसके बाद का पार्ट आपका चेंज होगा, इसलिए इतने सारे कॉलम बने हैं। चलिए अब डी पार्ट पे आते हैं, फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट जो है वो गिवन है क्वेश्चन में, मगर सिचुएशन ए में है वन थाउजेंड, तो तीनों जगह आ जाएगा वन वन थाउजेंड। सिचुएशन बी में है टू थाउजेंड, तो सब जगह आ जाएगा टू टू थाउजेंड। और सिचुएशन सी में है थ्री थाउजेंड, तो everywhere it will come three three thousand. E part will be EBIT, that will be C minus D, three thousand, यहां पर आ जाएगा टू थाउजेंड और यहां आएगा one thousand. F part will be interest. Interest जो है अपन ने पहले से ही डिसाइड किया है, डिटरमाइन किया है क्वेश्चन में कि इंटरेस्ट कितना आएगा। इंटरेस्ट कितना आएगा दोस्तों, ये देख लीजिए, six hundred, three hundred, nine hundred, ये आपका इंटरेस्ट आने वाला है, six hundred, three hundred, nine hundred. तो चलिए कॉपी कर लेते हैं इसे, six hundred, three hundred, nine hundred, और सभी जगह वही आएगा। और finally G part will be your E B T, E minus F करना होगा, two thousand four hundred, two thousand seven hundred, two thousand one hundred, fourteen hundred, seventeen hundred, eleven hundred, four hundred, seven hundred, one hundred. You have tax? नहीं, टैक्स नहीं है, दैट्स इट। अब I and J will be your leverages, DOL, DFL, DCL. DOL के लिए क्या करना पड़ेगा? E divided by C divided by E करना पड़ेगा। इधर E, EBIT का E divided by EBT का G, और लास्ट में H into I कर लो, या तो C divided by G कर लो, एक ही बात है। यस, तो ऐसे सिनेरियो में आपके जो आंसर्स है <clears throat> वो आएंगे four thousand divided by three thousand, one point three three, तीनों प्लेस पर। फिर उसके बाद नेक्स्ट केस में 4000 बाई 2000 करेंगे तो 2 times, 2 times, 2 times. 4000 बाई 1000 करेंगे, 4000 बाई 1000 करेंगे तो 4 टाइम्स, 4 टाइम्स, 4 टाइम्स आंसर आएगा। ये आपके आंसर्स आ गए ऑपरेटिंग लेवरेज के। फाइनेंशियल लेवरेज की हद तक, एक्सक्यूज मी, आई एम सॉरी, तो फाइनेंशियल लेवरेज की हद तक it will be 3000 बाई 2400, 1.25, मल्टीप्लाई कर लो 1.33 के साथ तो 1.6625। Then 3000 divide by 2700 comes to 1.11, multiply कर लो 1.33 के साथ तो 1.48, करेक्ट। 477 मतलब 48 होता है। 3000 divided by 2100, it will be 1.43, इसको इंटू 1.33 करेंगे तो 1.90 आंसर आता है। डीसीएल नहीं पूछा है क्वेश्चन में, बट कॉम्बिनेशन पूछा है ना। अगर आप बोलोगे तो यहां पर बोला है also find out the combination of the operating and financial leverage which gives highest value and least value. अगर ये पूछे आपको combination of operating and financial, मतलब बन गया कंबाइंड लेवरेज। तो चलिए यहां पर <clears throat> 2000 बाई 1400 करेंगे तो आंसर 1.43 आता है, इंटू 2 करेंगे तो आंसर 2.86 आता है। 2000 डिवाइडेड बाय 1700 करेंगे तो 1.18 आंसर आता है, इंटू 2 करेंगे तो आंसर 2.35 आता है। एंड 2000 बाय 1100 करेंगे तो 1.82 आता है, इंटू 2 करेंगे तो 3.64 आता है। 1000 बाय 400 करेंगे 2.5 इंटू 4 करेंगे तो 10 टाइम्स आंसर आता है। 1000 डिवाइडेड बाय 700 करेंगे तो आंसर 1.43 आता है, इंटू 4 करेंगे तो आंसर 5.71 आता है। एंड लास्टली 1000 बाय हंड्रेड करेंगे तो टेन टाइम्स आता है, टेन टाइम्स इंटू फोर करेंगे फोर्टी टाइम्स आता है। तो ये है आपके आंसर्स, ये है आपके आंसर्स। इसमें highest value giving combination, lowest value giving combination, जिस कॉम्बिनेशन में आपकी फर्म का वैल्यू लोएस्ट बन जाएगा वो लोएस्ट वैल्यू गिविंग बन जाएगा। जिस फर्म में आपका फर्म का वैल्यू हाईएस्ट पहुंच जाएगा वो हाईएस्ट वैल्यू गिविंग कॉम्बिनेशन है। हाईएस्ट मतलब नंबर में हाईएस्ट नहीं पूछ रहे, नंबर में लोएस्ट नहीं पूछ रहे, आपको फर्म के वैल्यू के एंगल से पूछ रहे कि फर्म की वैल्यू किस पे हाईएस्ट रहेगी और किस पे लोएस्ट रहेगी। तो अगर आपको याद होगा तो हमने लास्ट सेशन में ही डिस्कस किया था कि हमारा ऑपरेटिंग लेवरेज कैसा होना चाहिए, हमारा जो ऑपरेटिंग लेवरेज है वो कैसा होना चाहिए, फाइनेंशियल लेवरेज कैसा होना चाहिए, ये डिस्कशंस हम लोगों ने किए थे अगर आपको याद होगा। ये देखिए, whether the DOL should be high और लो प्रेफर्ड, अपन ने बोला it should be low preferred because अगर हाई रहेगा तो ये प्रॉब्लम है, बिकॉज अगर हाई रहेगा तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा। अगर हाई डीओएल है मतलब फिक्स कॉस्ट हाई हो जाएगा, वेरिएबल अगर फिक्स कॉस्ट हाई रहेगा तो टोटल कॉस्ट हाई हो जाएगा, टोटल कॉस्ट हाई जाने से ब्रेक इवन पॉइंट ऊपर जाएगा, मार्जिन ऑफ सेफ्टी नीचे आएगा, रिस्क बढ़ जाएगा। Therefore DOL should always be high preferred, sorry low preferred, DOL should always be low preferred क्योंकि हाई प्रेफर्ड में प्रॉब्लम है, तो अपन बोल रहे हैं लो प्रेफर्ड रखो उसे, ठीक है। सफिशिएंट मार्जिन ऑफ सेफ्टी रहने दो, अदरवाइज रिस्क बढ़ जाता है, ये अपन ने बोला था। उसके बाद फाइनेंशियल लेवरेज की हद तक अपन ने बोला था it depends, depends on ROI, depends on rate of interest on loan. अगर आरओआई ज्यादा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, तो ऐसे केस में डीएफएल को फेवरेबल बुलाते हैं और इस केस में डीएफएल शुड बी हाई। और अगर इसका उल्टा है तो डीएफएल को अनफेवरेबल बोलते हैं, उस टाइम पे डीएफएल शुड बी लो। तो हाई या लो वो डिपेंड करता है एक्चुअली कि आपका डीओएल, डीएफएल जो है वो फेवरेबल है या एडवर्स है, उसके मुताबिक वो हाई या लो डिसाइड होता है। और कुछ नहीं दिया रहेगा तो डीएफएल कभी भी फेवरेबल माना जाएगा, डीएफएल कभी भी फेवरेबल माना जाएगा, कुछ नहीं दिया रहेगा तो। यस, सब कुछ बातें रिकॉल करने के बाद मैं आपके इस आंसर पर आ रहा हूं और यहां पर सबसे हाई डीएफएल और सबसे लो डीओएल पे ढूंढना है हमको, that is highest value giving combination. अगर दो मिनट के लिए मैं आपके नोट्स पे आऊं तो आपके नोट्स में एक पार्ट है दोस्तों, यहां पर आपके नोट्स में देखिए अगर दोनों लेवरेजेस हाई हो जाते तो रिस्की है। पेज नंबर 17 पर आ रहा हूं मैं। दोनों लेवरेजेस अगर हाई है तो ऑपरेटिंग का रिस्क भी हाई है, फाइनेंशियल का रिस्क भी हाई है, तो ओवरऑल रिस्क हाई हो जाएगा। यस, वेरी रिस्की सिचुएशन बोलते हैं इसको। अगर डीओएल हाई है मतलब मार्जिन ऑफ सेफ्टी की तो बैंड बज गई, मगर कंपनी ने केयरफुल रहकर डीओ, डीओ, डीएफएल को लो रखा ताकि रिस्क बैलेंस हो जाए। डीओएल हाई था, रिस्क ऑपरेटिंग का हाई हो गया, मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम हो गया, कंपनी का बैंड बज गया। कंपनी ने तुरंत केयरफुल रहकर क्या किया, दूसरा लेवरेज लो रख दिया, तो ऑटोमेटिकली रिस्क बैलेंस हो गया। इस कंपनी को बोलते हैं केयरफुल अप्रोच। ऐसे कंपनीज को बोलते हैं केयरफुल कंपनीज। इस अप्रोच को बोलते हैं केयरफुल अप्रोच, क्योंकि अगर आप ध्यान नहीं देते तो आप रिस्की कंपनी बन जाते। यस, अब आते हैं तीसरे इस पे, जहां दोनों लो लो रखा गया है। ऐसी कंपनी ना ऑपरेटिंग रिस्क ले रहा है ना फाइनेंशियल रिस्क ले रहा है। भाई अगर तुझे ऑपरेटिंग का भी रिस्क नहीं उठाना है, फाइनेंशियल का भी रिस्क नहीं उठाना है, तो लोअर रिटर्न्स मिलेंगे बिकॉज लोअर रिस्क है। और अगर रिस्क इतना कम है कि रिटर्न्स बहुत कम हो जाए, ऐसे एटीट्यूड को बोलते हैं कंजर्वेटिव अप्रोच। ऐसे एटीट्यूड को बोलते हैं cautious approach, conservative and cautious. And ऐसा कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर कर कोई फायदा नहीं है, इस कंपनी की वैल्यू नहीं बढ़ती है। तो भाई क्या करे, तो ऑब्वियसली लो लो प्रेफर नहीं करना चाहिए, बिकॉज लो अगर दोनों लेवरेजेस लो रहेंगे तो रिस्क ओवरऑल लो है, तो रिटर्न्स भी ओवरऑल लो हो जाएंगे। तो इस कंपनी को बोलते हैं cautious conservative approach. Cautious company, conservative company, approach भी कंजर्वेटिव है एंड कॉशियस है। तो फिर डीओएल लो रखो। हाँ सर लो चाहिए था ताकि मार्जिन ऑफ सेफ्टी हाई रहना चाहिए। एंड डीएफएल को हाई रखो, assuming DFL is favourable, assuming DFL is favourable, DFL को हाई रखो। तो अब ऐसे सिनेरियो में इफ डीएफएल फेवरेबल बोलेंगे अपन, अज्यूमिंग डीएफएल फेवरेबल अपन बोलेंगे, तो ऐसे सिनेरियो में ये सबसे ज्यादा प्रेफरेबल कॉम्बिनेशन है, सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन है, सबसे उम्दा कॉम्बिनेशन है, अच्छा कॉम्बिनेशन है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा कंपनी को अगर डीएफएल फेवरेबल है तो। इसको बोलते हैं हाईएस्ट वैल्यू गिविंग कॉम्बिनेशन, जहां पर आपका डीएफएल फेवरेबल है और आपने हाई रखा है और आपका डीओएल आपने लो रखा है, मोस्ट प्रेफर्ड। और सबसे ज्यादा रिस्की जो है उसमें सबसे जल्दी वैल्यू नीचे आ सकती है, इसको बोलते हैं very high DOL and very high DFL. अगर डीओएल डीएफएल दोनों भी हाई है तो कंपनी का रिस्क बहुत ज्यादा है, और अगर कंपनी का रिस्क ही बहुत ज्यादा है तो ऑब्वियसली ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर कर कोई फायदा नहीं है। ऐसी कंपनी झटक से वैल्यू बढ़ा सकती है, झटक से वैल्यू नीचे आ सकती है। अदानी जैसा हो जाएगा थोड़ा सा, यू नो, वैल्यू अचानक से ऊपर अचानक से नीचे।
आसमान छुएंगे नहीं तो जमीन पर उतर जाएंगे, राइट? आर या पार बोलते हैं ना अपन, वो हो जाता है वेरी रिस्की सिचुएशन, और वो कंपनी का लीस्ट वैल्यू गिविंग कॉम्बिनेशन रहेगा बिकॉज उसमें वैल्यू सबसे कम हो सकती है कंपनी के लिए। तो फिर इस क्वेश्चन पे आइए, यहां पर भी पूछा है which gives highest value, which gives least value. Highest value वाली कॉम्बिनेशन वाली कंपनी रहेगी most preferred combination. Most preferred combination वो है जहां पर डीओएल लो है मगर डीएफएल हाई है, डीओएल लो है मगर डीएफएल हाई है, तो वो सबसे बेस्ट है। तो देखिए एक बार, डीओएल लो इन तीनों में नजर आ रहा है, इन तीनों में आप देखो अच्छे से, इन तीनों में आपका डीओएल सबसे कम है। What about DFL? What about DFL? Yes, बताइए डीएफएल के बारे में क्या होगा? डीएफएल में इन तीनों में सबसे ज्यादा डीएफएल जो है वो इधर दिख रहा है, मतलब ये कॉम्बिनेशन मेरे लिए क्या बन गया? हाईएस्ट वैल्यू गिविंग, मतलब मोस्ट प्रेफर्ड। क्यों सर, फिर से एक बार बताइए क्या किया आपने, फिर से बताइए सर एक बार क्या किया आपने। इन सभी नाइन कॉम्बिनेशन में सबसे पहले ढूंढो कि डीओएल सबसे कम कहां है। सर पहले तीन कॉलम है, अब उसमें ढूंढो कि डीएफएल हाई कहां पर है। सर लास्ट कॉलम में, उसके लास्ट कॉलम में, तो बस वो बन गया सबसे प्रेफर्ड कॉम्बिनेशन बिकॉज डीओएल सबसे कम एंड डीएफएल ज्यादा है उसमें, तो वो सबसे प्रेफर्ड कॉम्बिनेशन बन गया। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं situation A plan three is most preferred combination since DOL is low and DFL is high, hence it is highest value giving combination. Highest value giving combination. What about lowest value giving combination? जिस कॉम्बिनेशन में सबसे जल्दी आपकी फर्म की वैल्यू लो हो जाएगी उसे बोलते हैं लोएस्ट वैल्यू गिविंग कॉम्बिनेशन। वो तो सर सबसे रिस्की वाली सिचुएशन रहेगी। यस, इसलिए इन सब में सबसे ज्यादा रिस्की जो है उसे हम बुलाएंगे लोएस्ट वैल्यू गिविंग कॉम्बिनेशन, जिसमें सबसे पहले आपको ढूंढना होगा डीओएल कहां है।
सर डीओएल हाई ना सर, लास्ट के तीन कॉलम में सर। अब डीएफएल वहां पर हाई कहां पे सर? लास्ट के कॉलम में सर। इन सब नाइन कॉम्बिनेशन में हाईएस्ट डीओएल जो है वो लास्ट के तीन में, चार चार चार, उसमें भी हाईएस्ट डीएफएल जो है वो लास्ट कॉलम में टेन टाइम्स। तो ये देखो फोर फोर फोर, इसमें सबसे हाई जो है डीएफएल वो इधर है, मतलब ये कॉम्बिनेशन सबसे ज्यादा रिस्की कॉम्बिनेशन है, सबसे लीस्ट वैल्यू इधर आ जाएगा, सबसे लीस्ट वैल्यू जो है वो इधर आ जाएगा। तो यहां पर हम बोलेंगे situation C plan three, situation C plan three is most risky combination since DOL is low, is high बोलना पड़ेगा अभी, since DOL is high and DFL is also high, hence it is lowest value giving combination. Situation C plan 3 is most risky combination since DOL is high and DFL is also high. DOL is high and DFL is also high. अब भाई अगर दोनों ही हाई रहेंगे तो ओवरऑल जो रिस्क है वो तो बढ़ ही जाएगा ना। अगर दोनों भी हाई रहेंगे तो ओवरऑल रिस्क जो है वो इतना बढ़ जाएगा कि फर्म की वैल्यू तुरंत नीचे आ सकती है, जीरो बन सकती है। Yes, so that is situation C plan three, most risky combination बोलते हैं इसको, मोस्ट रिस्की कॉम्बिनेशन। समझ में आ गया? How this calculations are useful to finance manager पूछा उन्होंने। तो ये कैलकुलेशंस जो है लेवरेजेस के, ये फाइनेंस मैनेजर को मतलब दो बातें समझाने में मतलब मदद करता है, एक है रिस्क और एक है रिटर्न्स।
एक है रिस्क और एक है रिटर्न्स। कितना एडवांटेज मिल रहा है इस लेवरेज, कितने रिस्क पर मिल रहा है is also leverage, because risk is both advantage as well as risk. Risk is advantage, leverage is advantage as well as risk. तो अगर लेवरेज के दो साइड है, एक एडवांटेज है मतलब रिटर्न्स है और एक रिस्क है, तो रिस्क और रिटर्न समझने के लिए लेवरेज के कैलकुलेशंस बहुत ज्यादा यूजफुल रहेंगे फाइनेंस मैनेजर को। तो यहां पर हम बोलेंगे this combination helps a finance manager to understand the risk and returns, because leverage तो दोनों भी है, रिस्क भी है और रिटर्न भी है। लेवरेज तो दोनों भी है, रिस्क भी है और रिटर्न्स भी है। यस, बिल्कुल सही है। तो यहां तक सब कुछ समझ में आ गया, बढ़िया है। तो ये था आपका सिक्सटींथ और सेवनटीन्थ क्वेश्चन जो कंपैरेटिवली थोड़ा आसान था। अब आप आगे के क्वेश्चंस में देखेंगे तो हमने प्रेफरेंस शेयर्स का लॉजिक यूज किया है। प्रेफरेंस शेयर्स अगर पिक्चर में आ जाते हैं तो प्रेफरेंस डिविडेंड पिक्चर में आ जाता है, और प्रेफरेंस डिविडेंड पिक्चर में आता है तो दो लेवरेजेस के फॉर्मूले बदलते हैं, financial and combined, financial and combined. Financial का फॉर्मूला था ईबीआईटी बाय ईबीटी, उसको बना दिया हमने EBIT by EBT, EBIT minus interest minus PD upon one minus tax. Yes, और जो डीसीएल का फॉर्मूला था कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी, उसमें भी हमने कंट्रीब्यूशन न्यूमरेटर को वैसे ही रखा जैसे इधर डीएफएल में रखा था ईबीआईटी को। अब डिनोमिनेटर में जो ईबीटी था उसको जैसे चेंज किया वैसे ही चेंज इधर भी करेंगे, फॉर्मूला बन जाएगा contribution divided by EBIT minus interest minus PD upon one minus tax. तो इसके बेसिस पर आपको कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने थे। आपको कौन से क्वेश्चन सॉल्व करने थे? 11, 12, 13, टेंथ क्वेश्चन अपन ने साथ में सॉल्व किया था। इलेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन में बोला है the DFL of Leena limited is 2, the company pays annual interest of 1 lakh, तो इंटरेस्ट का अमाउंट दे रखा है 1 lakh. Preference dividend of 15,000, preference dividend दे रखा है 15,000 का, और टैक्स रेट भी दे रखा है 50% का। तो इजीली इजीली हमें सब इंफॉर्मेशन डीएफएल की रेडी है।
तो डीएफएल के अंदर क्या मिसिंग रहेगा? DFL is equal to EBIT divide by EBIT minus interest minus PD upon 1 minus tax. Interest ready है, पीडी रेडी है, टैक्स रेडी है, डीएफएल रेडी है, ईबीआईटी मिसिंग क्या बन गया? ईबीआईटी। वही ढूंढेंगे हम लोग दोस्तों। By what percentage will there be a fall in the EPS if EBIT drops to one lakh thirty thousand? EBIT drops to one lakh thirty thousand, but we don't know the original EBIT. आपको बोला है कितने परसेंट से ईपीएस नीचे गिरेगा अगर ईबीआईटी फॉल हुआ वन लाख थर्टी पर तो, बट ओरिजिनल कितना है वो तो देखना पड़ेगा पहले। <clears throat> तो चलिए सॉल्व करते क्वेश्चन नंबर 11 पेज 20, 20 सॉरी, यस, क्वेश्चन नंबर 11 पेज नंबर 20। और यहां पर बोला है DFL is equal to EBIT divided by EBIT minus interest minus preference dividend divided by 1 minus tax. Your DFL is how much? Your DFL is how much? 2 times. EBIT we don't know. EBIT minus interest कितना है? Interest is 1 lakh. Preference dividend कितना है? Preference dividend is 15,000, tax rate is 50%. 15,000 divided by 1 minus 0.5. Yes. इसको सॉल्व वैसे ही करेंगे दोस्तों जैसे अपन ने लास्ट टाइम किया था। Yes, 2 is equal to EBIT upon EBIT minus, अब ये क्या करना पड़ेगा, 15,000 को डिवाइड बाय 0.5 करना पड़ेगा, 30,000 आएगा, उसको 1 लाख के साथ ऐड करना पड़ेगा। ऐड क्यों कर रहे सर, माइनस साइन है सर। अरे माइनस तो वो ईबीआईटी में से हो रहा है ना, 1 लाख भी तो माइनस ईबीआईटी में से हो रहा है और 15,000 डिवाइड बाय 0.5 भी तो माइनस हो रहा है ईबीआईटी में से ही। तो दोनों भी अगर ईबीआईटी में से माइनस हो रहे हैं तो दोनों को ऐड करके इकट्ठा माइनस किया है, और कुछ अलग लॉजिक नहीं है दोस्तों। अब इसे सॉल्व करते हैं। 2 EBIT minus two lakh sixty thousand is equal to EBIT मतलब 1 ईबीआईटी हो गया। Therefore EBIT is equal to Two lakh sixty thousand. EBIT is equal to two lakh sixty thousand. चलो बढ़िया है, ईबीआईटी निकल गया है। If EBIT drops to one lakh thirty thousand बोल रहे वो लोग, तो उस केस में if EBIT drops to rupees one lakh thirty thousand comma percentage change in EBIT is equal to 50% हो जाएगा ना। परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी कितना होगा? 50%। सर 50% कैसे हुआ सर? टू लाख सिक्सटी का अमाउंट अगर आधे पे आ जाए मतलब वो 50% से चेंज हुआ है ना। Yes, so percentage change in EBIT is 50%. Now what they are asking you, by what percent will there be fall in the EPS? By what percent will there be fall in the EPS? तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? अगर आप ईबीआईटी से ईबीटी, ईपीएस तक का पार्ट देख रहे हो, by what percent will there be fall in the EPS if EBIT drops to one lakh thirty, मतलब ईबीआईटी से ईपीएस तक का पार्ट है, मतलब ये फाइनेंशियल पार्ट है, फाइनेंशियल लेवरेज का फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, ये फाइनेंशियल पार्ट है दोस्तों। तो यहां पर हम बोलेंगे DFL is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. Your DFL is 2. We don't know percentage change in EPS, वही पूछा उन्होंने, but we know the percentage change in EBIT is 50%. Therefore, 50 into 2, your percentage change in EPS will be 100%. 100% का चेंज होगा दोस्तों ईपीएस में। Yes, if I ask you find the new EPS, you will say sir the new EPS is 0. कैसे सर न्यू ईपीएस 0 कैसे बनेगा सर? बिकॉज 100% डिक्रीज इन ईपीएस बोला ना, डिक्रीज कहां बोला sir? If says if EBIT drops to one lakh thirty ना, ईबीआईटी अगर ड्रॉप हो रहा है तो ईपीएस भी तो ड्रॉप होगा। 100% ड्रॉप मतलब क्या बन गया? 0 बन गया।
यस, तो एकदम आसान सा क्वेश्चन था ये, इलेवेंथ क्वेश्चन था। इलेवेंथ क्वेश्चन में आपको ओरिजिनल ईबीआईटी निकालना था, न्यू ईबीआईटी दे रखा था, परसेंटेज चेंज निकालना था, ठीक है। और finally percentage change in EPS जो है वो हंड्रेड परसेंट आता है। बढ़िया, सुपर। ये था आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं। DTL and DFL of the company are three times and two times. DTL मतलब डिग्री ऑफ टोटल लेवरेज, मतलब कंबाइंड लेवरेज, अलग कुछ नहीं है। The company pays annual interest of rupees sixty thousand and preference dividend of sixteen thousand, तो प्रेफरेंस शेयर्स भी है। Total variable cost of the company are two lakh rupees, applicable tax rate is sixty percent. What are the amount of sales revenue and fixed cost, fixed operating cost? Sales revenue कितना है और फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना है वो निकालने बोला है आपको। आपके पास टोटल लेवरेज है, फाइनेंशियल लेवरेज है। पहले तो आप कंबाइंड लेवरेज निकाल लो जिसकी जरूरत शायद गिर सकती है या नहीं भी। एंड कंपनी पेज डिविडेंड बोला है, इंटरेस्ट बोला है, तो भाई ईबीआईटी निकल जाएगा, टैक्स रेट वगैरह सब दिया हुआ है। चलिए ट्वेल्थ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Question number twelve, page number twenty. DFL <clears throat> is two times ना? DFL is equal to EBIT divided by EBIT minus interest minus PD upon 1 minus tax. Here DFL is 2. 2 is equal to EBIT divided by EBIT minus interest का अमाउंट कितना है? इंटरेस्ट का अमाउंट है सिक्सटी थाउजेंड, प्रेफरेंस डिविडेंड का अमाउंट है sixteen thousand divided by one minus zero point six. Yes, तो फिर इसको अगर सॉल्व करेंगे सिक्सटीन थाउजेंड डिवाइड बाय पॉइंट फोर अगर मैं करूं तो फोर्टी थाउजेंड आता है, फोर्टी प्लस सिक्सटी करेंगे तो वन लाख बन जाता है। Therefore two is equal to EBIT upon EBIT minus 1 lakh. Therefore 2 EBIT minus 2 lakhs is equal to EBIT मतलब 1 EBIT होता है वो, is equal to EBIT मतलब 1 EBIT होता है वो। Therefore EBIT is equal to 2 lakh. EBIT is equal to 2 lakhs. Yes, done. ये 1 EBIT उधर जाएगा तो EBIT बचेगा, ये 2 माइनस 2 लाख अगर इधर साइड आएगा तो प्लस 2 लाख बन जाएगा। इतना सिंपल बात। और EBIT आ गया आपका 2 lakh rupees. This is your EBIT। चलिए अब क्या पूछा इन्होंने आपको, अमाउंट ऑफ सेल्स निकालो बोला ना, एंड फिक्स कॉस्ट निकालो बोला। ठीक है, हम कहाँ पहुंच गए, EBIT पर पहुंच गए। EBIT is the connecting link बोला था अपन ने, याद होगा तो ऑपरेटिंग और फाइनेंशियल के बीच का कनेक्टिंग लिंक होता है EBIT। तो EBIT तक तो पहुंच ही गए आप। DOL is equal to formula है आपका contribution by EBT, EBIT sorry, contribution by EBIT. So your DOL is how much? Sir, DOL is, uh, not given sir. Oh, DOL is not given. तो पहले एक काम करना पड़ेगा, पहले DOL निकालना पड़ेगा। DOL is equal to DCL divided by DFL. DCL is 3, DFL is 2. Therefore DCL comes, DOL comes to 1.5. एक बार DOL 1.5 आया तो 1.5 is equal to contribution divided by EBIT. Your EBIT is how much? अभी अभी अपन ने ऊपर निकाला, हमारा जो EBIT है वो वन टू लाख आ रहा है। Therefore contribution is equal to 3 lakhs. Contribution कितना आता है? 3 lakhs आता है, राइट? Contribution कितना आया? 3 lakhs आया। डन। Contribution तक भी पहुंच गए हम लोग। अब आपको वेरिएबल कॉस्ट दिया है क्या क्वेश्चन में? Yes, the total variable cost of the company are 2 lakh rupees. Therefore Sales is equal to बोलना पड़ेगा contribution plus variable cost. Contribution plus variable cost. Sir ये कौन सा फॉर्मूला है? Sales minus variable cost gives you contribution. So obviously contribution plus variable cost should give you sales. So contribution is 3 lakhs, your variable cost is 2 lakhs. Sales is equal to 5 lakh. Sales is equal to 5 lakh. Correct sir. Sales is equal to 5 lakhs. अब आपको फिक्स कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन भी पूछा था। सेल्स रेडी है, minus variable cost is, uh, 2 lakhs, contribution ready है 3 लाख, फिक्स कॉस्ट नहीं पता मगर ईबीआईटी तो रेडी है, ईबीआईटी रेडी है, कितना है 2 लैक्स। तो ऑब्वियसली यहाँ का बैलेंसिंग फिगर 1 लाख जो है ये फिक्स कॉस्ट आएगा ना। Therefore fixed cost is equal to contribution by EBIT 3 lakh minus 2 lakh is equal to 1 lakh. Operating का फिक्स कॉस्ट जो है 1 लाख रुपीस आता है, सेल्स जो है वो 5 लाख रुपीस आता है। डन सर, बढ़िया, एक नंबर। अब आगे बढ़ते हैं। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 था ये। तो 11th डन, 12th डन, अब आते हैं थर्टींथ पर। Katrina Limited manufactures and sells a typical electronic toy. The selling price and the variable cost per toy 20 rupees and 10 rupees. Operating fixed cost amounts to 5 lakh rupees. The interest expense is 2.5 lakhs and the DFL is 2 times. What are the DOL and sales volume respectively? फिर से रिवर्स ही जाना है, सेल्स वॉल्यूम तक जाना है मतलब ही रिवर्स जाना है आपको। यस, तो कैसे करेंगे अभी इसको सॉल्व, क्या करेंगे इसको सॉल्व करने के लिए? Thirteenth question, question number 13, page number 20।
सबसे पहले contribution per unit is equal to selling price per unit minus variable cost per unit is equal to 10 per unit आता है। कंट्रीब्यूशन पर यूनिट कितना आता है? 10 आता है सर। अब उसके बाद आपको इंटरेस्ट एक्सपेंस दिया हुआ है, डीएफएल दिया हुआ है, तो आप ऐसे काम कर सकते हो, डीएफएल इज इक्वल टू, कहीं पर भी ये नहीं बोला है कि प्रेफरेंस शेयर्स है, DFL is equal to EBIT upon EBIT minus interest लिख सकते हैं आप, इतना तो लिख सकते हैं ना, ईबीआईटी अपॉन ईबीटी की जगह ये लिख सकते हैं, यस सर। और डीएफएल आपको दिया था 2 टाइम्स है, ईबीआईटी नहीं पता अपने को, बट इंटरेस्ट तो पता है ना आपको, इंटरेस्ट कितना है सर? 2.5 लाख, therefore 2 EBIT minus 5 lakh is equal to 1 EBIT, therefore EBIT आ चुका अपना, कितना ईबीआईटी आया है? 5 लाख रुपीस का ईबीआईटी आया है। तो हमने वही फॉर्मूला यूज किया है, EBIT upon EBIT minus interest minus PD upon 1 minus tax. सिर्फ PD upon 1 minus tax नहीं लिया बिकॉज प्रेफरेंस शेयर ही नहीं है। ये ऐसा समझ लो ईबीआईटी बाय ईबीटी यूज हो रहा है, बस ईबीटी की जगह ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट लिखकर यूज हो रहा है। डन सर, ईबीआईटी आ गया। As sir you told us EBIT is the connecting link, तो ठीक है सर, बढ़िया है, हम लोगों ने ईबीआईटी तक तो निकाल लिया। आगे क्या, ऑपरेशन का फिक्स कॉस्ट 5 लाख है, इंटरेस्ट एक्सपेंस आपको दिया था वो तो यूज कर लिया, डीएफएल भी यूज कर लिया, अब क्या करेंगे बताओ? होमवर्क था दोस्तों, ये बताओ जरा क्या करेंगे अब। आपके पास कंट्रीब्यूशन पर यूनिट रेडी है, क्या आप टोटल कंट्रीब्यूशन तक पहुंच सकते हो? यस सर, टोटल कंट्रीब्यूशन तक पहुंच सकते हैं सर। जब भी आपको एग्जाम में क्लिक ना हो इसके आगे क्या करे, तो रफ में जरा इनकम स्टेटमेंट बनाकर देख लेना चाहिए। Sales minus variable cost will give you contribution, minus fixed cost will give you EBIT. तो आपके पास ये रेडी है 5 लाख, आपके पास फिक्स कॉस्ट रेडी है 5 लाख। अगर आप रिवर्स जाओ तो कंट्रीब्यूशन 10 लाख रेडी हो गया ना, तो हम बोलेंगे yes contribution is equal to EBIT plus fix cost, 5 lakh plus 5 lakh is equal to 10 lakh. ये आपका टोटल कंट्रीब्यूशन आ गया। अगर टोटल कंट्रीब्यूशन आ चुका है तो डीओएल निकालना कौन सी बड़ी बात है। DOL is equal to contribution by EBIT. Contribution is 10 lakhs, EBIT is 5 lakh. Your DOL comes to 2 times. Your DOL comes to 2 times. बढ़िया है सर, DOL comes to 2 times. तो आपको डीओएल निकालने बोला था और क्या बोला था, सेल्स वॉल्यूम निकालो, डीओएल निकाल लो और सेल्स वॉल्यूम निकाल लो। तो सेल्स वॉल्यूम निकालने के लिए कौन सी बड़ी बात है, हमने कितने यूनिट्स बेचे वो तो आसानी से समझ जाएगा। कैसे समझेगा sir? Number of unit sold is equal to total contribution divided by contribution per unit. Total contribution is 10 lakhs, per unit is equal to 10. ऊपर निकाला अपन ने पर यूनिट कंट्रीब्यूशन सबसे पहले निकाला था 10, तो देयरफॉर इसको डिवाइड बाय 10 कर कर 1 लाख यूनिट्स। तो ये बन गया आपका sales volume, number of units sold 1 lakh units. And अगर सेल्स वॉल्यूम इन रुपीस चाहिए, सेल्स वॉल्यूम इन रुपीस चाहिए तो इस 1 लाख को इंटू 20 कर दो, 20 lakhs. Yes, sales volume in unit से ऊपर वाला, सेल्स वॉल्यूम इन यूनिट से ऊपर वाला 1 lakh units and sales volume in rupees आ रहा है 20 लाख रुपीस। बिल्कुल सही है। हैप्पी टू हेल्प बोल रहे हैं। बीईपी का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं सर, ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं क्या सर? आपका ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला है क्या है? आपका ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला क्या है? कौन सा वाला फॉर्मूला आप यहां पर यूज करना चाहोगे?
Fix cost divided by number of units, fix cost divided by आपका कंट्रीब्यूशन पर यूनिट यूज करोगे आप, और अगर वो यूज करोगे तो ब्रेक इवन पॉइंट पे जो यूनिट्स है वो आएंगे ना, ब्रेक इवन पॉइंट के यूनिट्स आएंगे। हमको यूनिट्स अभी जो हम बेच रहे हैं वो चाहिए, एज ऑफ नाउ जितने यूनिट्स बिक रहे हैं हमें वो चाहिए। ओके, समझ में आया यहां तक? तो आपका सेल्स वॉल्यूम इन यूनिट्स आ चुका है 1 लाख और सेल्स वॉल्यूम इन रुपीस आ चुका है 20 लाख रुपीस। तो यहां पर हमारा थर्टींथ क्वेश्चन भी डन है। हमने जितने क्वेश्चन होमवर्क के लिए दिए थे वो सभी डन है क्या? फोर्टींथ क्वेश्चन हमने पहले ही सॉल्व किया, सिक्सटींथ, सेवनटींथ, फोर्टींथ क्वेश्चन हुआ क्या सॉल्व? नहीं, फोर्टींथ क्वेश्चन भी सॉल्व करना है आपको। Fix cost divided by contribution per unit करोगे ना आपको ब्रेक इवन पॉइंट के यूनिट्स मिलेंगे, अभी के लेवल के यूनिट्स नहीं मिलेंगे, इसलिए हम वो फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते। बीईपी यूनिट्स मिलेगा आपको, मगर हमें बीईपी यूनिट्स नहीं पूछा है, अभी का सेल्स का यूनिट्स पूछा है। चलिए फोर्टींथ क्वेश्चन भी आपका होमवर्क था। ऑपरेटिंग टोटल लेवरेजेस आपको दिए थे, present level of units that is 10,000 units, selling price per unit is 12, variable cost is 6, company has no preference share capital, applicable tax rate is 50%, the rate of interest on company's debt is 16% per annum. What is the amount of debt in the capital structure of company? Company के पास कितना डेट है पूछा उन्होंने। फोर्टींथ क्वेश्चन, चलिए सॉल्व कर लेते हैं फोर्टींथ क्वेश्चन पेज नंबर 21 पर। तो सबसे पहले ऑपरेटिंग एंड टोटल लेवरेज दिया है, DFL is equal to DTL divided by DOL, degree of total leverage is 3, degree of operating leverage is 2, therefore DFL comes to 1.5 times. पहले जब दो लेवरेजेस दिए थे तो थर्ड निकाल लेना चाहिए, तो हमने निकाल लिया। फिर बोला है सेल्स पता है, वेरिएबल कॉस्ट पता है, कंट्रीब्यूशन निकल जाएगा।
नो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल बोला उन्होंने, टैक्स रेट भी दिया है आपको और इंटरेस्ट का रेट दिया हुआ है आपको। तो सबसे पहले sales at the rate 12 per unit, 12 into 10,000 is 1,20,000, minus कर लो variable cost at the rate 6 rupees per unit, 60,000, remaining 60,000 को बुलाएंगे कंट्रीब्यूशन, टोटल कंट्रीब्यूशन है आपका 60,000 रुपीज। फिक्स कॉस्ट दिया नहीं है, ठीक है, ईबीआईटी नहीं आ सकता, just for your information I am writing this, हाँ, ईबीआईटी नहीं आ सकता, minus interest at the rate 16 per unit पर परसेंट अपने को पता नहीं है, और ईबीटी भी नहीं आ सकता, ठीक है, कोई बात नहीं, ये लिखना नहीं है एग्जाम में, ये सिर्फ आपको जानकारी के लिए बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। अब आप कंट्रीब्यूशन तक तो पहुंच ही गए हो और आपके पास डीओएल तो रेडी है 2 टाइम्स का, तो आप सीधा सीधा ईबीआईटी निकाल लो, यहां पहुंच जाओ, ठीक है सर, ईबीआईटी निकाल लेते हैं। DOL is equal to contribution divided by EBIT, therefore 2 times है ना DOL, yes, 2 is equal to contribution आपके पास रेडी है 60,000, therefore EBIT is equal to 30,000, ये आ गया 30,000 ईबीआईटी। अब अगर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल ही नहीं है दोस्तों तो ईबीआईटी और ईबीटी, ये ईबीटी निकल सकता है ना, कैसे निकलेगा सर? फाइनेंशियल लेवरेज से। फाइनेंशियल लेवरेज रेडी है क्या सर? यस, 1.5 निकाला ना अपन ने, उससे भी निकाल सकते हो, या तो आप कंबाइंड लेवरेज यूज कर लो डायरेक्टली। कंबाइंड लेवरेज अगर आप यूज कर रहे हो तो बी केयरफुल, प्रेफरेंस शेयर नहीं है इसलिए नॉर्मल फॉर्मूला आएगा कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी, बट अगर प्रेफरेंस शेयर है तो डीसीएल का फॉर्मूला बदलता है, contribution divided by EBIT minus interest minus PD upon 1 minus tax होता है। इधर नहीं होगा, इधर प्रेफरेंस शेयर नहीं है, तो कोई भी चीज यूज कर सकते हो आप, डीएफएल यूज कर लो, EBIT by EBT. DFL आपका कितना है? 1.5 is equal to 30,000 divided by EBT. Therefore EBT is equal to 20,000. EBT is equal to 20,000. एक बार EBT आ गया 20,000 तो बस इंटरेस्ट का आंसर आएगा। Interest is equal to EBIT minus EBT. इन दोनों का डिफरेंस ही तो इंटरेस्ट होता है। आपके पास EBT आ चुका था 20,000, तो इन दोनों का डिफरेंस जो है 10,000 का इंटरेस्ट आएगा ना। और वो इंटरेस्ट अपने को पता है कितने रेट से है, वो इंटरेस्ट है आपका 16% से। तो 30,000 minus 20,000 is equal to 10,000. Debt is equal to interest divided by rate of interest. So it will be 10,000 divided by how much percent? 10,000 divided by how much percent? 16%. Therefore debt is equal to 62,500. Debt is equal to 62,500 rupees. बढ़िया, तो ये पार्ट भी हो गया हमारा दोस्तों, डेट भी हमने निकाल लिया है। यस, देखिए जैसे मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, आपको कुछ पार्ट आए रहेंगे, कुछ पार्ट नहीं आए रहेंगे, कहीं आप, आप अटके रहोगे, कहीं आपको कुछ पार्ट आगे का क्लिक नहीं हुआ रहेगा। It's okay, don't get demotivated, it's, it's very well okay. हम लोग लर्निंग के लिए यहाँ पर मिल रहे हैं, हम लोग चैंपियनशिप जीतने नहीं मिल रहे, हमको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए इसलिए मिल रहे हैं। और ऑब्वियसली जैसे जैसे आप ट्राई करते जाओगे कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी और बढ़ती जाएगी, nothing to worry at all. ठीक है, तो ये आपका डेट का आंसर आ गया, मतलब आपने फोर्टीन्थ क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया। अब क्या बचा? Six one two three, six one two three. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 पे आ जाओ पहले, क्वेश्चन नंबर 6 पर आ जाओ पहले, फिर आगे जाएँगे। शायद आज यूट्यूब ने नोटिफिकेशन ही नहीं भेजा है, काफी लोग ज्वाइन ही नहीं किया आज। ठीक है, कोई बात नहीं, कभी-कभी ऐसा होता है सिलेक्टिव नोटिफिकेशन एक दो लोगों को ही जाता है, किसी को तो जाता भी नहीं है।
कोई बात नहीं। Arya Limited has estimated that for a new product its break-even point is 2000 units. If the item is sold for 14 rupees per unit, cost accounting department has currently identified the variable cost of 9 rupees per unit. Calculate the degree of operating leverage for sales volume of 2500 units and 3000 units. DOL निकालना है आपको दोनों लेवल पर, 2500 यूनिट्स पर निकालना है, 3000 यूनिट्स पर भी निकालना है, डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज निकालना है, ठीक है। What do you infer from the degree of operating leverage at the sales volume of 2500 units and 3000 units and their difference if any? चलो बड़ा, बताओ अभी क्या करेंगे। आपके पास ब्रेक इवन पॉइंट रेडी है 2000 units, break even point ready है 2000 यूनिट्स। आप सीधा सीधा हैप्पी टू हेल्प वाले ने जो फॉर्मूला लिखा है यहाँ पर fix cost divide by contribution per unit, उसको यूज कर सकते हो और आपका आंसर आ सकता है। आपके पास सेलिंग प्राइस पर यूनिट 14 रेडी है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट 9 रेडी है, मतलब ही कंट्रीब्यूशन पर यूनिट 5 है। यस, तो आप ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला यूज करके डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हो। क्वेश्चन नंबर 6 आपने कॉस्टिंग में तो पढ़ा ही रहेगा ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला। क्वेश्चन नंबर 6 है ये, जो कि आपके पेज नंबर 19 पर है। यस, तो सबसे पहले आपका फॉर्मूला यूज करो, break even point in units is equal to fix cost divide by contribution per unit. 2000 units is equal to fixed cost divided by 14 minus 9. Therefore, fixed cost is equal to 10,000 rupees. Fixed cost is equal to 10,000 rupees. ये आ गया डायरेक्टली फॉर्मूला यूज करके आंसर। अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं आते एग्जाम में तो आप लॉजिक भी यूज कर सकते हो। At BP your profit is equal to 0, और मैं ऐसा लिखता हूं, और At BEP profit is equal to 0, therefore sales will be 2000 into 14 minus variable cost 2000 into 9, therefore contribution, and then minus fixed cost, therefore EBIT or profit. Which profit? Operating profit. So this is 0, this is 28,000, this is 18,000. Obviously your contribution is 10,000, your fixed cost has to be balancing figure 10,000. Your fixed cost has to be balancing figure 10,000. Yes, ऐसे भी कर सकते हो, फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो। I think formula is more more easy and, uh, lengthy भी नहीं है। ये जो ये पार्ट है नीचे वाला, ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। ऑब्वियसली ये इतना टाइम कंज्यूम करना एग्जाम के लिए पॉसिबल नहीं है। आप कॉस्टिंग के वैसे भी महारथी इंसान हो, आपको कॉस्टिंग आता है। Break even point in units का फॉर्मूला है fix cost divide by contribution per unit, आप डायरेक्टली यूज कर लो, आपका फिक्स कॉस्ट का आंसर आ जाएगा। तो फिक्स कॉस्ट दोनों जगह दस हजार दस हजार ही आया है। तो बस आपको दोनों लेवल पर अभी डीओएल निकालना है। Particulars 2500 units, 3000 units, sales at the rate 14 per unit, variable cost at the rate 9 per unit, therefore contribution minus fixed cost, therefore EBIT. अब बताएंगे आप 2500 into 14, 35,000, 3000 into 14 is 42,000, 9 into 2500, 22 फाइव हंड्रेड में से थर्टी फाइव थाउजेंड अगर माइनस करेंगे तो तो thirty five thousand minus twenty two thousand five hundred is twelve thousand five hundred. और आपका फिक्स कॉस्ट जो है वो सेम ही रहता है, वॉल्यूम चेंज होने के बाद फिक्स कॉस्ट चेंज नहीं होता है। So your EBIT is two thousand five hundred. Forty two thousand आपका सेल्स था, नाइन इंटू थ्री थाउजेंड अगर मैं करूँ तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का मेरा वेरिएबल कॉस्ट है, फिफ्टीन थाउजेंड का मेरा कंट्रीब्यूशन रहेगा, टेन थाउजेंड का मेरा फिक्स कॉस्ट है, माइनस करूंगा तो फाइव थाउजेंड का मेरा ईबीआईटी रहेगा। ये आ गया आपका EBIT. Now DOL is equal to contribution divided by EBIT. So twelve thousand five hundred divided by two thousand five hundred five times, fifteen thousand divided by five thousand three times. अब आपको दिख रहा है कि दोनों लेवल पर आपका डीएफएल जो है वो डीओएल जो है वो अलग आया है। आपका जब सेल्स कम था तो आपका डीओएल ज्यादा था, आपका सेल्स बढ़ गया तो डीओएल कम हो गया। इन्होंने पूछा आपको what do you infer from the degree of operating leverage. What do you infer means what do you understand. उनके डिफरेंस से भी आपको क्या समझ रहा है वो बताओ, ये पूछ रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर मेरा सेल्स बढ़ने की वजह से डीओएल कम हो रहा है तो उसका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन ये है। सेल्स चार्ट, ये मेरा ब्रेक इवन पॉइंट है टू थाउजेंड यूनिट्स, ये मेरा एक्चुअल सेल्स है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड यूनिट्स। तो ऑब्वियसली ये मेरा मार्जिन ऑफ सेफ्टी है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम है इसलिए रिस्क ज्यादा है, फाइव टाइम्स, फाइव टाइम्स का रिस्क। मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम है इसलिए रिस्क बढ़ गया फाइव टाइम्स का। अगर सेल्स बढ़ जाए, थ्री थाउजेंड यूनिट्स के सेल्स हो जाए, तो अब मार्जिन ऑफ सेफ्टी बढ़ गया। अगर मार्जिन ऑफ सेफ्टी बढ़ जाएगा तो बाय डिफॉल्ट रिस्क जो है वो कम हो जाएगा। ये देखो रिस्क कम हो गया ऑपरेटिंग का 3 times. Are you understanding friends? तो आपको दिख रहा है कि आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी पहले कम था, रिस्क बढ़ा हुआ था। मार्जिन ऑफ सेफ्टी बढ़ गया तो रिस्क कम हो गया, because operating leverage is risk, risk of operations. जितना आपका ये मार्जिन ऑफ सेफ्टी घट रहा है, फर्स्ट केस में घट रहा है, उस केस में रिस्क बढ़ रहा है। जितना मार्जिन ऑफ सेफ्टी बढ़ रहा है सेकंड केस में, उसमें रिस्क कम हो रहा है। यस, तो right there DOL decreases from 5 times to 3 times with the increase in sales, with the increase in sales due to increase in margin of safety, due to increase in margin of safety. क्योंकि आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी जो है वो इंक्रीज हो रहा है, तो ऑटोमेटिकली आपका जो रिस्क है वो 5 टाइम्स से 3 टाइम्स पर आ रहा है, तो आपका रिस्क घट रहा है due to increase in margin of safety. Margin of safety बढ़ा मतलब रिस्क घटा। Thus DOL and margin of safety are inverse, are in inverse relationship, are in inverse relationship. DOL and margin of safety, they are in inverse relationship. उन दोनों के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप होती है। ब्रिलियंट, एकदम अच्छे से समझा है क्या? कंसेप्चुअली एकदम जबरदस्त तरीके से समझा है। Very good. <clears throat> आज जो है आपने क्वेश्चन नंबर अभी जो सॉल्व किया वो सिक्स्थ था, ठीक है, सिक्स्थ क्वेश्चन था। डीओएल जो है वो डिक्रीज हुआ आपका 5 से लेकर 3 टाइम्स पर, बिकॉज आपका सेल्स बढ़ा। जब आपका सेल्स बढ़ा तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी बढ़ गया, मार्जिन ऑफ सेफ्टी बढ़ गया तो रिस्क घट गया ना।
यस, ये लॉजिक से हमने अभी इस क्वेश्चन ये सॉल्व किया है, सिक्स्थ वन। अब हमारे पास क्वेश्चन बचता है one two three, one two and three, ये क्वेश्चन आपके बच जाते हैं। बाकी सब क्वेश्चंस जो है ये हमने होमवर्क एंड क्लास के तौर पे सॉल्व किया है। फिफ्टींथ क्वेश्चन एक बचता है आपके पास, ओके, वन टू थ्री एंड फिफ्टीन ये बचता है आपके पास। तो एक काम करते हैं, अभी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन डील करते हैं। We will deal with question number fifteen now, and one two and three you will take as your homework. One two and three you will take as your homework. तो मार्क कीजिए पहले question number one two three as homework, two as your homework, three as your homework. जहां पर भी कमेंट पार्ट है आधा पेज ब्लैंक छोड़ दीजिए, कमेंट अपन साथ में पास करेंगे, कमेंट अपन साथ में लिखेंगे मतलब, ठीक है। तो आधा पेज ब्लैंक छोड़ दीजिए उसके लिए, और बाकी चिंता करने की जरूरत नहीं, आप सॉल्व कर सकते हो। सर ये five is to one, six is to one, two is to one, ये क्या होता है sir? Five is to one मतलब five times, six is to one मतलब सिक्स टाइम्स। सिंपल लॉजिक, टेंशन मत लो, आप अच्छे से सॉल्व कर पाओगे, डोंट वरी। अब हम चलते हैं last question of leverage, that is question number fifteen पर। बट इसको सॉल्व करने के पहले हमें एक कंसेप्ट आना चाहिए बीटा, और बीटा को समझने के लिए हमें एक कंसेप्ट समझना पड़ेगा, सिस्टमैटिक रिस्क क्या होता है और अनसिस्टमैटिक रिस्क क्या होता है। कोई भी शेयर में, कोई भी स्टॉक में, कोई भी सिक्योरिटी में दो तरीके के रिस्क होते हैं, जिनको स्टॉक मार्केट में इंटरेस्ट है ध्यान से सुनना। पहला रिस्क होता है सिस्टमैटिक, दूसरा होता है अनसिस्टमैटिक। सिस्टमैटिक, अनसिस्टमैटिक, दो रिस्क होते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम लिख रहे हैं, for your understanding we are writing risk in a security, total risk in a security can be broadly divided into total risk in a security can be broadly divided into two types.
Number one, unsystematic लेते हैं पहले, which is also called as diversifiable. Unsystematic oblique diversifiable. Okay, what is this unsystematic risk, diversifiable risk? ऐसे रिस्क जिसको आप कम कर सकते हो, डाइवर्सिफाई कर सकते हो, उसको बोलना चाहिए डाइवर्सिफाइबल रिस्क। ओके, सो यहां पर हम बोलेंगे this risk can be reduced by diversification. This risk can be reduced by diversification. जैसे फॉर एग्जांपल अगर एक कंपनी है जिसके एक बिजनेस है, उसने दूसरे बिजनेस में एंटर किया तो इस बिजनेस का रिस्क डाइवर्सिफाई हो गया। For example let us say two companies are there, one is Tata, the other is Maruti. अगर कल जाकर ऑटोमोबाइल मार्केट डाउन होता है, होता है, ऑटोमोबाइल मार्केट में रिसेशन चल रहा है, लोग गाड़ियां ही नहीं खरीद रहे, तो ऐसे सिचुएशन में टेल मी वन थिंग, कौन सा कंपनी ज्यादा प्रॉब्लम में आएगा, टाटा या मारुति? इसका सिंपल आंसर है मारुति, बिकॉज टाटा ने अपने एसेट्स पूरे डाइवर्सिफाई कर रखे हैं। एक सेक्टर नहीं चल रहा है तो क्या हुआ, दूसरा सेक्टर तो चल रहा है। अरे टाटा स्टील चलेगा, टाटा फाइनेंस चलेगा, टाटा कंसल्टेंसी चलेगा, सॉफ्टवेयर है उनका, हर बिजनेस है उनका। Almost Tata is one of the most conglomerate company of India, मतलब डाइवर्सिफाइड कंपनी है। तो अब ऐसे सिचुएशन में अगर मैं बोल रहा हूं कि risk can be reduced through diversification, तो ये कर रहे टाटा, वेयर मारुति ये नहीं कर रहा है। मारुति अपना पूरा एसेट्स वाला पैसा जो है, पूरा पूरा बिजनेस का पैसा जो है वो एक ही जगह लगा रहा है, वो है ऑटोमोबाइल मार्केट। तो इस रिस्क को बोलते हैं डाइवर्सिफाइबल रिस्क। मारुति ने वो रिस्क को कम कर देना चाहिए through diversification. This risk can be reduced by diversification, that is by entering into another business line.
into bracket conglomerate. Diversification को क्या बोलते हैं उसको? Conglomerate diversification. Example, Tata versus Maruti, you will remember, इसलिए मैंने जानबूझ के एग्जांपल लिखा है। Second risk, systematic oblique non diversifiable oblique, इसी का नाम है मार्केट रिस्क। इसके कितने नाम है? एक नहीं, दो नहीं, तीन नाम है इसके, सिस्टमेटिक, नॉन डाइवर्सिफाइबल या मार्केट रिस्क। अब इसमें क्या होता है, this risk can not be reduced through diversification. मतलब भाई दूसरे बिजनेस लाइन में एंटर कर कर कोई फायदा नहीं है, ये रिस्क कम नहीं हो सकता है, ठीक है। As it arises due to some factors which are common to all companies oblique industries. अब जैसे कि एग्जांपल, इंडिया में अगर पॉलिटिकल अनरेस्ट आ गया 2024 के इलेक्शंस में, अगर बीजेपी सरकार नहीं आती है तो स्टॉक मार्केट ना will witness black day. I am not joking, stock market will witness huge fall. Market कोई लोअर सर्किट लगते रहेगा। क्यों सर? पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी दिखेगा उससे, उससे समझेगा कि हमारे देश में पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो स्ट्रांग नहीं है, क्योंकि अभी जो प्रेडिक्टेड सरकार है 2024 की वो सबको पता है कि बीजेपी है। बट अगर सपोज बीजेपी नहीं आता है तो no doubt stock market will crash. फिर उस वक्त आप टाटा हो या मारुति हो या रिलायंस हो या अडानी हो, सब स्टॉक्स गिर जाएँगे, भयानक तरीके से गिरेंगे। और उस वक्त आप इस रिस्क को कम नहीं कर सकते, क्योंकि ये रिस्क मार्केट से आया हुआ रिस्क है, ये यूनिवर्सल है, ये कोई कंपनी स्पेसिफिक रिस्क नहीं है। और अगर ऐसा है तो ये रिस्क को हम कम नहीं कर सकते, तो एटलीस्ट मेजर करके तो रखना चाहिए। तो इस रिस्क को हम मेजर करने के लिए यूज करते हैं सिस्टमैटिक रिस्क, मतलब इस रिस्क को मेजर करने के लिए हम बीटा यूज करते हैं। तो हम बोलेंगे since this risk cannot be reduced At least we should measure this risk. Therefore, for measuring this risk, comma, we use beta. For measuring this risk we use beta. Beta क्या होता है समझिए बेटा। बीटा इज द, मतलब ये रिस्क को हम कम नहीं कर सकते, एटलीस्ट मेजर करके रख रहे हैं। इसको मेजर करने के लिए यूज होता है beta. Beta is the sensitivity of our stock with respect to W dot R dot T, मतलब with respect to broad base market index. Beta is the sensitivity of our stock with respect to broad based market index. Beta हमारे स्टॉक की sensitivity with respect to broad based market index. मतलब समझिए, हमारे मार्केट इंडेक्स का मतलब होता है सेंसेक्स, निफ्टी वगैरह। अगर सेंसेक्स निफ्टी में कोई चेंजेस है तो उसकी वजह से मेरे स्टॉक में कितना चेंज है is measured by beta. Market जब चेंज होगा तो मेरा स्टॉक कितने से चेंज होगा is measured by beta. Yes, so that is sensitivity of our stock with respect to broad based market index. तो मार्केट इंडेक्स और अपना स्टॉक का रिलेशनशिप क्या होता है? सपोज ये सेंसेक्स है और सपोज ये रिलायंस इंडस्ट्री है, तो इसका बीटा वैल्यू कैसे आएगा? सेंसेक्स अगर 10% से गिरा और रिलायंस अगर सिर्फ 5% से गिरा तो अपना बीटा 0.5 है। अपना रिस्क जो है, 2 मिनट के लिए सोचते हैं, रिस्क अगर मैं बताऊं, अपना रिस्क, अपना रिस्क जो है इस केस में लेस देन मार्केट हो गया। मार्केट में जितना रिस्क है ना उससे कम रिस्क अपना बन गया। समझिए बात को अच्छे से समझिए।
यस, अपना रिस्क जो है वो मार्केट से कम हो गया, लेस देन मार्केट। अगर सेंसेक्स 10% से गिरा और तुम्हारा स्टॉक 25% से गिरा, रिलायंस इंडस्ट्रीज 25% से गिरा, मतलब अपना बीटा 2.5 टाइम्स है, मार्केट का 2.5 अपना रिस्क हो गया, तो ऑब्वियसली अपना रिस्क मोर देन मार्केट हो गया, अपना रिस्क मोर देन मार्केट हो गया। और अगर सेंसेक्स 10% से गिरता है, तुम्हारा स्टॉक भी 10% से गिरता है, तो तुम्हारा बीटा वैल्यू 1 है, इसका मतलब ही एट पार विथ मार्केट है अपना रिस्क। एट पार मतलब इक्वल, एट पार मतलब इक्वल, अपना रिस्क जो है इक्वल टू मार्केट रिस्क हो गया उस केस में, इसको बोलते हैं बीटा। ओके, समझ में आ गया यहां तक? सेंसेक्स, अपना स्टॉक, बीटा वैल्यू और करस्पॉन्डिंग रिस्क, ये रिस्क को बोलते हैं market risk, systematic risk, non diversifiable risk. अब इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 15, जो हमें सॉल्व करना है आज के लिए। लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 2 3 आपका होमवर्क है, वो हम कल चेक करेंगे और नया चैप्टर स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है। The following summarizes the percentage changes in the operating income, मतलब ही EBIT, percentage change in EBIT and percentage changes in revenue, revenue मतलब percentage change in sales and betas for 4 pharmaceutical firms. चार फार्मास्यूटिकल फर्म्स है, Aishwarya limited, Shilpa limited, Madhuri limited and Kareena limited. चारों का परसेंटेज चेंज इन सेल्स दिया है, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी दिया है और बीटा वैल्यूज दिए। ठीक है। Calculate the degree of operating leverage, DOL, degree of operating leverage निकालना है for each of these firms and comment also. ठीक है। Use the operating leverage to explain why this beta, why these firms have different betas. तो ऑपरेटिंग लेवरेज की मदद से बताओ कि इस फर्म के डिफरेंट बीटास क्यों है। तो चलिए दोनों भी सॉल्व कर लेते हैं पार्ट। सबसे पहले सेम फॉर्मेट बनाएंगे। This is your question number 15 on page number 21, page number 21। और यहां पर हम लिखेंगे फर्म, Percentage change in EBIT, percentage change in sales, DOL beta. ये अगर 1 है, ये अगर 2 है, ये 3 है, तो 4 will be equal to और ये 5 रहेगा। What, tell me, बोलिए। ऐश्वर्या लिमिटेड, ए लिमिटेड लिख देते, Aishwarya limited, Shilpa limited, Madhuri limited and Kareena limited. हर एक का परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी दिया है 27, 25, 23%, 21%। हर एक का परसेंटेज चेंज इन, ओके ये रेवेन्यू का चेंज था, यहाँ लिख देंगे। और आपका ईबीआईटी का चेंज जो है वो दिया है 25%, 32%, 36% एंड 40%। ओके, आपको डीओएल निकालना है तो कैसे निकालेंगे आप डीओएल? आपके पास बीटा वैल्यूज भी दिए 1 टाइम 1.15, 1.30 एंड 1.40। आपको डीओएल निकालना है तो percentage change in EBIT divide by percentage change in sales, तो 2 डिवाइडेड बाय 4 3 हो जाएगा, 2 डिवाइडेड बाय 3, ठीक है। तो 2 डिवाइड बाय 3 करेंगे अगर अपन लोग, 25 डिवाइड बाय 27, तो इसका आंसर 0.93 टाइम्स आता है। 32 डिवाइड बाय 25 करेंगे तो 1.28 आता है। तो 36 डिवाइड बाय 23 करेंगे तो आंसर 1.56 आता है। 57 ले लो उसको क्योंकि आगे 5 है। और लास्ट में 40 डिवाइड बाय 21 करेंगे तो आंसर 1.90 आता है। तो ये सभी आपके आंसर्स आ गए डीओएल के, डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज के आंसर्स आ गए। याद रखिए डीओएल का आंसर कभी भी 1 से कम नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए सर 1 से कम? <clears throat> What is the formula for DOL? Contribution by EBIT. अब आप सोचिए कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी में आपका कंट्रीब्यूशन का नंबर ज्यादा होगा और ईबीआईटी का नंबर छोटा होगा, कॉमन सेंस है, क्योंकि माइनस फिक्स कॉस्ट कर रहे हो आप। अच्छा, कम से कम फिक्स कॉस्ट कितना होगा? जीरो होगा। अगर जीरो भी रहेगा तो कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी दोनों इक्वल होगा ना, contribution divide by EBIT should be equal, तब भी तो आंसर डीओएल का वन आता है, वन से नीचे नहीं आ सकता है इसी तरीके से। इसका मतलब ये इंफॉर्मेशन गलत है, फर्स्ट कंपनी का इंफॉर्मेशन गलत है, ये 25 और ये 27 जो दिया है ये गलत है, बट एनीवेज अपने को यही लेकर आंसर निकालना था इसलिए अपन ने निकाल लिया। लॉजिकली स्पीकिंग आपका जितना फिक्स कॉस्ट बढ़ेगा उतना डीओएल बढ़ता है, फिक्स कॉस्ट जितना घटेगा डीओएल उतना कम होता है। कम से कम फिक्स कॉस्ट कितना होगा? जीरो, और कम से कम फिक्स कॉस्ट अगर जीरो भी रहेगा तो कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी सेम रहेगा तो आंसर वन आना चाहिए, वन से कम नहीं आता है। या तो वो नेगेटिव जाता है या तो वो वन से ऊपर जाएगा या वन रहेगा, जीरो और वन के बीच नहीं आएगा। नेगेटिव क्यों बनेगा सर? कंट्रीब्यूशन दस हजार है, फिक्स कॉस्ट पंद्रह हजार है, आंसर ऑब्वियसली ईबीआईटी का निगेटिव फाइव थाउजेंड आएगा, तो कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी करोगे तो निगेटिव फाइव थाउजेंड की वजह से आंसर निगेटिव आएगा। समझ में आया? तो your DOL can be negative, can be one, can be greater than one, it can not be between zero and one, zero and one के बीच में नहीं आ सकता, ठीक है। तो ये आपका डीओएल आया, आपका बीटा वैल्यू है, ये आपका डीओएल है, डीओएल डीओएल बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। कमेंट ऑन डीओएल बोला है, डीओएल जितना बढ़ेगा उतना ऑपरेटिंग रिस्क बढ़ता है, क्योंकि मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम होता है। तो हम बोलेंगे higher the DOL, higher the मतलब higher the risk, lower the margin of safety ना। जितना डीओएल बढ़ा उतना फिक्स कॉस्ट बढ़ा, उतना ब्रेक इवन पॉइंट बढ़ेगा, उतना मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम होगा। तो बहुत सिंपल लॉजिक है दोस्तों, ध्यान से सुनिए। डीओएल जितना हाई रहेगा उतना आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम रहेगा, रिस्क बढ़ेगा। तो obviously based on DOL we will say कि ऐश्वर्या लिमिटेड का डीओएल सबसे कम है, जबकि शिल्पा का ज्यादा है, माधुरी का लिमिटेड का और ज्यादा है, करीना लिमिटेड का और भी ज्यादा है। तो जितना डीओएल बढ़ता है रिस्क उतना बढ़ता है। यस, तो यहां पर हम लिखेंगे comment on DOL, higher the DOL higher the operating risk, bracket में लिखेंगे due to lower margin of safety. Higher the DOL, higher the operating risk due to lower margin of safety. Thus Since DOL of Aishwarya Limited is lowest, comma, its operating risk is low. Operating risk is lowest, whereas directly सबसे ज्यादा जिसका है उसकी बात करेंगे अभी। The DOL of Kareena Limited is highest, indicating higher operating risk. Indicating higher operating risk. जितना डीओएल बढ़ता है उतना रिस्क बढ़ता है, जितना डीओएल कम होता है रिस्क उतना कम होता है। सो, यहां पर करीना लिमिटेड का डीओएल सबसे ज्यादा है तो उसका रिस्क ऑपरेटिंग का सबसे ज्यादा है, वेयर एज ऐश्वर्या लिमिटेड का डीओएल सबसे कम है तो उसका रिस्क भी ऑपरेटिंग का सबसे कम हो गया। अब वो नेक्स्ट पार्ट में पूछ रहे हैं आपको, लास्ट पार्ट में पूछ रहे हैं आपको, use operating leverage to explain why these firms have different betas. तो ऑपरेटिंग लेवरेज की मदद से ये बता दो कि इन फर्म्स का डिफरेंट बीटास क्यों है। तो ऑब्वियसली बात ये है कि यहाँ पर मेरे पास डीओएल रेडी और बीटा रेडी है। जानबूझ के मैंने बीटा को छोड़ा नहीं है बिकॉज मुझे सेकंड पार्ट पे कमेंट करना था। तो ये देखिए, ये मेरा डीओएल रेडी है और मेरा बीटा रेडी है। जितना डीओएल बढ़ रहा है उतना बीटा वैल्यू भी बढ़ रहा है, जितना डीओएल कम हो रहा है बीटा वैल्यू उतना कम हो रहा है। Beta indicates market risk, DOL indicates operating risk. Since both are risk, इसलिए दोनों का डायरेक्शन भी सेम ही है। जस्ट इमेजिन करो कि मार्केट फॉल हो गया, सच में मतलब बीजेपी सरकार नहीं आएगी, और इमेजिन करो कि तुम्हारे पास लाखों के शेयर्स है, कुछ ऐश्वर्या लिमिटेड के भी है और कुछ करीना लिमिटेड के भी है। ऑब्वियसली तुम सबसे पहले किसको बेचोगे? प्रायोरिटी वाइज सबसे पहले तुम उसको बेचोगे जिसका रिस्क सबसे ज्यादा है, इसलिए तुम सबसे ज्यादा पहले उसको बेचोगे तो उसका सेंसिटिविटी भी सबसे ज्यादा हो गया। और लास्ट में उसको बेचोगे जिसका रिस्क सबसे कम है, उसका सेंसिटिविटी भी सबसे कम हो गया, क्योंकि वो लास्ट में बिक रहा है। मार्केट चेंज होने के बाद उसमें चेंज सबसे लास्ट में आ रहा है, सबसे कम आ रहा है, और सबसे ज्यादा चेंज उसमें आ रहा है जो सबसे ज्यादा रिस्की था। समझ में आया? तो beta and operating risk both are risk, both should be in same direction. इसलिए जिस कंपनी का डीओएल ज्यादा है उसका बीटा वैल्यू भी ज्यादा है, जिस कंपनी का डीओएल कम है उसका बीटा वैल्यू भी कम है। तो यहां पर हम लिखेंगे Second part, DOL indicates operating risk, whereas beta indicates market risk. DOL indicates operating risk, whereas beta indica-, whereas beta indicates market risk. <clears throat> Since both are risk, comma, they should be in same direction. Since both are risk, they should be in same direction. Thus, beta of Aishwarya Limited is lowest, whereas beta of Karina Limited is highest. Thus, beta of Aishwarya Limited is lowest, whereas beta of Karina Limited is highest. Aditya Kumar पूछ रहे सर रेगुलर क्लास होगी? ऑब्वियसली होगी आदित्य, क्यों नहीं होगी? रेगुलर क्लास हो रही है यहाँ पर तो, अभी तो Exam Oriented Batch हो रही है तो रेगुलर तो पक्का होगा भाई। और कल वैसे भी संडे का छुट्टी दिया था आपको, तो पक्का होगा, ठीक है। तो 10 beta of A limited Aishwarya limited is lowest, whereas beta of Karina limited is highest, because दोनों रिस्क है, दोनों का डायरेक्शन जो है वो सेम होना चाहिए। ओके, तो एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ेगा क्योंकि रिस्क बढ़ रहा है, ठीक है, डन। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, अ, फिफ्टीन जो हमने लेवरेज से सॉल्व किया। आपके पास इस चैप्टर में अभी सिर्फ क्वेश्चन 3 बचे, question number 1, 2 and 3, question number 1, 2 and 3 जो आपके होमवर्क करेंगे दोस्तों। अच्छे से होमवर्क करके आना। ये क्लास हम लोग आज के लिए यहीं पर एंड कर रहे हैं। आप अच्छे से होमवर्क करके आओगे और हम लोग नेक्स्ट क्लास में क्या करने वाले हैं, ये क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 को क्लोज कर कर नेक्स्ट, अ, चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, कैपिटल स्ट्रक्चर। कैपिटल स्ट्रक्चर स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। एंड गाइज ध्यान से एक बात सुनिए मेरी, आपका नेक्स्ट क्लास जो है वो ऐप पर भी होगा और यूट्यूब पर भी होगा, और देखेंगे कि ऐप में कोई इशू नहीं आना चाहिए आपको। अगर ऐप में कोई इशू नहीं आता है तो हम लोग ऐप पे शिफ्ट हो जाएँगे, ठीक है। Thank you very much guys, see you tomorrow, bye bye, take care. Homework जरूर करना, क्वेश्चन नंबर 1, 2 एंड 3। Bye, see you.